नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका, जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका है। तो दिसंबर 2021 का हम पार्ट फोर डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका का। इससे पहले जितने भी एडिशन हुए हैं प्रीवियस मंथ के, वो सभी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो उन सभी का वीडियो आपको हमारे यूट्यूब पर मिल जाएगा। और अगर बात करें इस वीडियो के पीडीएफ की, तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम पर ज्वाइन करने के लिए आप इस तरह से at the rate all exam thirty one search कीजिएगा, टेलीग्राम पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। टेलीग्राम पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्विजीज मिल जाएंगे, क्वेश्चंस मिल जाएंगे, वो सब आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर दिया गया है, when was the Subhash Palekar Prakritik Kheti Khushhal Kisan Yojana launch by Himachal Pradesh government. Subhash Palekar Prakritik Kheti Khushhal Kisan Yojana Himachal Pradesh सरकार के द्वारा कब शुरू की गई थी? तो अगर हम बात करें कि ये सुभाष पालेकर प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना कब स्टार्ट की गई थी, तो ये की गई थी ऑप्शन सी 2018 में। 2018 2018 में ये योजना जो था वो स्टार्ट की गई थी। अगर इस योजना के बारे में कुछ और भी जानें, देखो आपको याद रखना है कि ये योजना इसलिए स्टार्ट की गई थी ताकि सरकार जो है वो जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग को जो है वो बढ़ावा दे सके। तो जो जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग होती है उसको बढ़ावा देने के लिए योजना स्टार्ट की गई। और देखो मुख्यमंत्री के द्वारा ये भी कहा गया कि ये योजना 2018 में स्टार्ट की गई थी, पहली बात। दूसरी बात ये कि इस योजना के तहत जो है एक लाख तिरपन हज़ार छः सौ तैंतालीस, one lakh fifty three thousand six hundred forty three किसानों को जो है वो प्रशिक्षित किया गया है। इतने लोगों को प्रशिक्षित किया गया है और वर्तमान टाइम में जो है नौ हज़ार एक सौ बानवे, nine thousand one hundred ninety two hectare भूमि जो है इस पद्धति पर जो है वो इस पद्धति के बेस पर जो है वो खेती की जा रही है। यानी कि सुभाष पालेकर प्राकृतिक खेती खुशहाल योजना के तहत जो है इतनी भूमि पर खेती की जा रही है। और इस वर्ष इस योजना के तहत जो है वो एक दशमलव पाँच जीरो लाख किसानों को जोड़कर जो है वो बारह हज़ार हेक्टेयर भूमि को जो है वो प्राकृतिक खेती के अंतर्गत लाने का लक्ष्य भी जो है वो सरकार के द्वारा रखा गया है। तो ये सब आप प्राकृतिक खेती के बारे में याद रखें। और ये भी कहा गया कि प्रदेश में जो है वो किसानों की आय में जो है वो 63.6 प्रतिशत वृद्धि जो है इस योजना के तहत दर्ज की गई है। तो अब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आप याद रखिए, जो भी एग्जाम में पूछा जाए उस बेस्ड पर आप आंसर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा गया है on which river is the national level Renukaji dam project being built. तो राष्ट्रीय स्तर की रेणुकाजी बांध परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? देखो एक क्वेश्चन तो पहले यहाँ से ये बन गया कि एक क्वेश्चन अभी एग्जाम में पूछा गया था कुछ टाइम पहले कि निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय स्तर की परियोजना है। उस क्वेश्चन में अलग अलग प्रोजेक्ट दिए गए थे, तो उसका सही आंसर होना था रेणुकाजी बांध परियोजना। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछते हैं कि ये प्रोजेक्ट जो है वो कौन सी नदी के ऊपर बनाया जा रहा है।
तो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिला में ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है और यमुना नदी की सहायक नदी है गिरी नदी। गिरी नदी पर जो है ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब गिरी नदी पर ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, इसमें जो है वो कितनी कितने मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है, पहले तो आपको ये भी पता होना चाहिए। तो 40 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है। 40 मेगावाट आप याद रखिए कि इतने मेगावाट की ये परियोजना है। और जो हम पहले भी इस प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ते रहे हैं उसमें हमने एक पढ़ा था कि इसमें कितने लगभग कितना रुपया खर्च किया जाएगा, तो सात हज़ार करोड़ रुपए की ये लगभग परियोजना है। कौन कौन से जो स्टेट हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, किन देश स्टेट्स के बीच में जो है ये बनाई जा रही है यानी कि सहयोग से। तो एक तो दिल्ली हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया। तो ये छः राज्य भी आपको याद रखने हैं। और एक और बात आप यहाँ से याद रखिए, यहाँ से जितनी भी बिजली उत्पन्न की जाएगी और वहाँ से जितना भी अर्जित राजस्व होगा उसका एक प्रतिशत हिस्सा जो है वो इस परियोजना से प्रभावित क्षेत्रों पर जो है वो खर्च किया जाएगा। तो ये भी आपने याद रखना है कि कितना प्रतिशत पैसा जो है या फिर राजस्व जो है वो प्रभावित क्षेत्रों पर दर्ज खर्च किया जाएगा, तो वो आपने याद रखना है वन परसेंट। ये सब इस परियोजना के बारे में आपको पता चला। अभी आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताना है कि सावरा कुड्डू परियोजना जो है वो कितने मेगावाट की परियोजना है। ये आप छोटा सा क्वेश्चन है, कमेंट करके बता दीजिए। आगे क्वेश्चन देखिए, आगे पूछते हैं अंडर सगुन योजना how much amount is given for the marriage of daughters of poor poor families. तो सगुन योजना के तहत गरीब परिवार की बेटियों की शादी के लिए कितनी राशि दी जाती है। अगर हम बात करें सगुन योजना की, तो सगुन योजना जो है वो हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई है और इस परियोजना के तहत जो है वो हिमाचल प्रदेश में जो है बेटियों के विवाह के समय जो है वो इकतीस हज़ार रुपया दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो गया, इकतीस हज़ार। अब इकतीस हज़ार रुपया जो है वो दिया जाता है। अच्छा, एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है सगुन योजना के बारे में। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि सगुन योजना जो है, क्या इस योजना के तहत जो है जो अमाउंट दिया जाता है शादी के लिए, ये क्या अगर कोई हिमाचल से बाहर शादी करता है तो उसको भी दिया जाएगा? तो आपका आंसर होगा यस। सगुन योजना के तहत जो राशि दी जाती है वो बेटी को जो है वो हिमाचल प्रदेश से बाहर शादी करने पर भी दी जाती है। अगर किसी को इस योजना का लाभ लेना है तो लाभ लेने के लिए शादी से दो महीने पहले से लेकर जो है वो शादी के बाद छः महीने के भीतर जो है वो आवेदन वो लोग कर सकते हैं। और ये जो इसका अमाउंट होगा जो इकतीस हज़ार रुपया दिया जाएगा वो सीधा जो है वो बैंक अकाउंट्स में ट्रांसफ़र किया जाएगा, ये भी ध्यान रखें। और ये अमाउंट जो है वो निर्धन परिवार की लड़कियों को दिया जाता है, यानी कि गरीब परिवारों में खुशहाली लाने के लिए जो है वो ये दिया जाता है अमाउंट। बाकी मैरिज से रिलेटेड कोई और इम्पोर्टेंट योजना देखेंगे तो मैरिज के लिए जो है वो एक और योजना चलाई गई है, इंटर कास्ट मैरिज अवार्ड भी चलाया गया है। तो ये जो इंटर कास्ट मैरिज अवार्ड दिया जाता है ये पचास हज़ार रुपया जो है वो दिया जाता है।
तो ये भी आप ध्यान रखें कि इंटरकास्ट अवार्ड जो है वो कितना दिया जाता है हिमाचल प्रदेश में, तो वो पचास हज़ार रुपया दिया जाता है। ये सब आपको यहाँ से पता चला। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछते हैं when was मुख्यमंत्री ग्राम कौशल योजना लॉन्च। मुख्यमंत्री ग्राम कौशल योजना जो था वो हिमाचल प्रदेश में कब शुरू की गई थी? अगर बात करें कि हिमाचल प्रदेश सरकार ने ये ग्राम कौशल योजना कब स्टार्ट की गई थी, तो इसका शुभारंभ जो था वो 6 जनवरी 2020 को किया गया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, 6 जनवरी 2020। अब 6 जनवरी 2020 को जो था ये मुख्यमंत्री ग्राम कौशल योजना जो था वो चलाई गई थी। इस योजना के तहत होता क्या है या फिर इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, तो इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि ग्रामीण युवाओं को जो है वो रोज़गार प्राप्त करने के अलावा जो है वो पारंपरिक जो हस्तकला है, हथकरघा है, स्थानीय कलाकृतियाँ हैं, लकड़ी या फिर धातु की शिल्प है, उनको पुनर्जीवित रखने का काम भी जो है वो सिखाया जाए। अब इस योजना के तहत जो है ऐसा नहीं कि योजना चला दी गई और कुछ असिस्टेंस या फिर सहायता नहीं दी जाती। तो इस योजना के तहत जो है जो प्रशिक्षण अवधि के दौरान जो है प्रशिक्षु को जो है वो अमाउंट दिया जाता है, वो दिया जाता है तीन हज़ार। तो प्रशिक्षु को दिया जाएगा तीन हज़ार रुपया और प्रशिक्षक को जो है वो सात हज़ार पाँच सौ रुपया की प्रोत्साहन राशि जो है वो दी जाएगी। ये आप याद रखिए कि प्रशिक्षु को कितना दिया जाता है, प्रशिक्षक को कितना दिया जाता है, ये ध्यान रखना है। और ये योजना चलाई क्यों गई है, जो हमारी पुरानी कला है, हथकरघा हथकरघा हो गया, हस्तकला हो गया, स्थानीय कलाकृतियाँ हो गई, लकड़ी से बनने वाली चीज़ें हो गई, शिल्प हो गई, इन सबको पुनर्जीवित करने के लिए ये योजना जो है वो चलाई गई है। तो ये सब आप याद रखिए इस योजना के बारे में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछते हैं, AIIMS is situated at which place in Himachal Pradesh या फिर at which place in Bilaspur. तो बिलासपुर जिले में एम्स कहाँ स्थित है? पहले तो एम्स का पूरा नाम आपको पता होना चाहिए। एम्स का पूरा नाम है All India Institute of Medical Science. अभी सभी को पता है कि बिलासपुर में जो है वो एम्स का उद्घाटन किया गया, इसमें जो ओपीडी थी उसका शुभारंभ किया गया। जब ओपीडी का शुभारंभ किया गया तो उस दौरान जो था इंडिया के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं जिनका नाम है मनसुख मंडाविया, तो मनसुख मंडाविया का नाम भी याद रखिए। और अगर हम बात करें कि ये All India Institute of Medical Science Himachal Pradesh के बिलासपुर में कहाँ पर स्थित है, तो ये कोठीपुरा में है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। बस अब कोठीपुरा में स्थित है तो गिरिराज पत्रिका में क्या आया था कि एम्स बिलासपुर में जो है वो विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सेवाएं जो है वो प्रदान की जाएंगी और वही सब बातें कही गई थी इसके बारे में। तो आपको यहाँ से पता चला कि ये कहाँ पर स्थित है, कोठीपुरा में स्थित है। अच्छा, और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछ जा सकते हैं, जैसे जैसे कि आईजीएमसी कहाँ पर है, Indira Gandhi government medical college जो है वो शिमला में स्थित है। Rajendra Prasad government medical college कहाँ पर स्थित है, टांडा में स्थित है। टांडा जो है वो कांगड़ा में पड़ता है। Yashwant Singh Parmar government medical college कहाँ पर स्थित है, ये नाहन में स्थित है, नाहन सिरमौर में स्थित है। Pandit Jawaharlal Nehru government medical college कहाँ पर स्थित है, ये चंबा में स्थित है। Radha Krishnan government medical college कहाँ पर स्थित है, ये हमीरपुर में स्थित है।
Shri Lal Bahadur Shastri government medical college कहाँ पर स्थित है? तो ये मंडी में स्थित है। तो ये आप याद रखिए कि ये मेडिकल कॉलेजेस जो हैं वो कहाँ कहाँ पर स्थित हैं, इनके नाम याद रखने हैं, ये कहाँ कहाँ पर स्थित हैं ये भी याद रखना है। एक exam में लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा भी गया था कि डिस्ट्रिक्ट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल जो है अप टू दिसंबर 2020 हिमाचल दो हज़ार दिसंबर 2020 तक हिमाचल प्रदेश में कितने हैं? तो 34 डिस्ट्रिक्ट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल जो है वो दिसंबर 2020 तक हिमाचल प्रदेश में हैं। तो ये सब बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है, आपको याद रखनी है यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? अगले क्वेश्चन में पूछा गया है where is the only hydro engineering college in Himachal Pradesh located. तो हिमाचल प्रदेश का एकमात्र हाइड्रो इलेक्ट्रिक कॉलेज जो है वो कहाँ स्थित है? ये स्थित है बंदला में। बंदला धार कहाँ पर है? बंदला धार जो है वो बिलासपुर में पड़ती है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। बंदला में ये स्थित है। क्यों ये न्यूज़ में आया था? क्योंकि बंदला में जो गवर्नमेंट हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज है यहाँ पर फर्स्ट ईयर की क्लासेस जो था वो शुरू की गई, इसीलिए जो था ये न्यूज़ में आया था कि यहाँ पर जो था वो प्रथम ईयर की जो था वो क्लासेस स्टार्ट की गई। और जो बंदला में गवर्नमेंट बंदला बंदला में गवर्नमेंट कॉलेज है, ये जो हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज, अब ये बंदला साइट है ये भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसको जो है वो पर्यटन की दृष्टि से भी विकसित किया जा रहा है। यहाँ पर पैराग्लाइडिंग के लिए जो है वो सोर्सेज देखे जा रहे हैं। पैराग्लाइडिंग की साइट्स यहाँ पर पहले से सिलेक्टेड हैं कि यहाँ पर पैराग्लाइडिंग की जाती है, बस उसी को डेवलप भी किया जा रहा है। एक तो आपने ये याद रखना है। दूसरा, आप और भी इंपॉर्टेंट ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो हिमाचल प्रदेश में सिर्फ एक एक ही स्थित है, जैसे कि Indian Institute of Technology IIT Mandi के कमांड में स्थित है। दूसरा NIT National Institute of Technology Hamirpur में स्थित है। निफ्ट कहाँ पर है? National Institute of Fashion Technology जिसको कहते हैं वो कांगड़ा में स्थित है। Indian Institute of Management IIM जिसको कहते हैं वो सिरमौर में स्थित है। Indian Institute of Information Technology IIIT ये ऊना में स्थित है। तो ये सब आपको याद रखना है कि ये कहाँ कहाँ पर स्थित हैं। और एक तो आपने अभी पढ़ लिया बंदला का कॉलेज, तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन याद रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर पूछा गया है where is the holy place Baba Bhadbhag Singh situated. तो पवित्र स्थान बाबा बड़भाग सिंह कहाँ स्थित है? पवित्र स्थान जो बाबा बड़भाग सिंह है वो कहाँ पर स्थित है? ऊना में स्थित है। ये तो आपको पता है। ऊना में एग्जैक्टली कहाँ पर स्थित है? ऊना के मैडी में ये स्थित है। मैडी ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर होगा। अब मैडी में स्थित है बाबा बड़भाग सिंह। और ये जो बाबा बड़भाग सिंह है, यहाँ पर बाबा बड़भाग सिंह मेला भी लगता है। ये मेला जो है वो फरवरी के महीने में लगता है, फेब के महीने में लगता है। ये भी आप याद रखिए कि कौन से महीने में यहाँ पर मेला लगता है। तो ये सब इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलती है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, in which year Himachal Pradesh state tax and excise department came into existence. तो हिमाचल प्रदेश राज्य कर एवं आबकारी विभाग किस वर्ष अस्तित्व में आया था? ये क्वेश्चन भी गिरिराज पत्रिका में दिया गया था। पहले बात करते हैं कि ये कब अस्तित्व में आया था और उसके बाद बात करेंगे कि क्यों ये पत्रिका में आया था। ये जो था 1970, 1970 में जो था अस्तित्व में आया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब 1970 में ये अस्तित्व में आया था।
न्यूज़पेपर में ये इसलिए आया था क्योंकि राज्य कर एवं आबकारी विभाग ने जो था वो कुछ दिन पहले इक्यावनवा यानी कि फिफ्टी वन जो है फिफ्टी वन स्थापना दिवस जो है इन्होंने अपना मनाया। और 2020 में जो था वो आबकारी एवं कराधान विभाग का नाम बदलकर जो था वो राज्य कर एवं आबकारी विभाग जो था वो किया गया था। ये भी याद रखिए 2020 में जो था ये नाम रखा गया था। इससे पहले इसको किस नाम से जाना जाता था? इससे पहले इसको जो था वो आबकारी एवं कराधान विभाग के नाम से जाना जाता था और अब इसको राज्य कर एवं आबकारी विभाग के नाम से जाना जाता है। और इसकी स्थापना जो था वो 1970 में की गई थी। 1970 में ये अस्तित्व में आया था। और ये भी कहा गया था पत्रिका में कि पिछले इतने वर्षों में जो था वो 69 जो परसेंट वृद्धि है वो यहाँ पर देखी गई है। 1974-75 में 11 करोड़ रुपया का राजस्व जो था वो एकत्रित किया गया था इनके द्वारा और 2020-21 में जो है ये राजस्व बढ़कर जो था वो सात हज़ार चौवालीस करोड़ रुपया जो है वो हो गया। तो ये सब आप याद रखिए। अच्छा इसके अलावा एक और आर्टिकल गिरिराज पत्रिका में आया था जिसको हम डिस्कस करेंगे। अगर कुछ लोग इस आर्टिकल को नहीं सुनना चाहते तो उससे पहले एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम पूछ लेते हैं, फिर उस आर्टिकल को बात करते हैं उसकी। क्वेश्चन आपको, आप लोगों के लिए ये है how much cultivated land will be fenced protected from wild stray animal and monkeys menace under this मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना। क्वेश्चन आपको, आप लोगों के लिए ये है कि मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना के तहत कितनी खेती योग्य भूमि को जंगली आवारा जानवरों और बंदरों के खतरे से सुरक्षित कर, किया जाएगा। ये टारगेट सरकार ने क्या रखा है? तो आपके पास चार ऑप्शन दी गई हैं। लास्ट टाइम ये क्वेश्चन हमने गिरिराज पत्रिका में डिस्कस किया था, तो अपना आंसर कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब बात करते हैं हम इम्पोर्टेंट आर्टिकल की। ये आर्टिकल है बोतल बंद पानी के बारे में। बोतल बंद पानी आपने देखा होगा तो उसके बारे में बताया गया था कि बोतल बंद पानी का प्रचार जो है वो बहुत अधिक बढ़ चुका है। इसके कुछ साइड इफेक्ट बताए थे। पहला इफेक्ट तो ये बताया था कि प्लास्टिक की बोतलों को जो है वो ईजिली डिस्पोज नहीं किया जाता, इसको जो है वो बायोडिग्रेडेबल होने में जो है वो कई वर्ष लग जाते हैं और अगर इसको जलाया जाए तो यहाँ से जो हानिकारक जहरीला धुआँ निकलता है वो सेहत के लिए जो है वो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है। और इस आर्टिकल में इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात कही गई थी कि भारत में जो था वो इन बोतल बंद पानी की शुरुआत जो था वो 1990 में की गई थी। 1990 में जो था वो बिस्लरी ने इसकी शुरुआत की थी। बिस्लरी जो इंपॉर्टेंट ब्रांड है वो आपने सुना होगा, तो 1990 1990 में जो था इन्होंने शुरुआत की थी और इस उसके बाद जो था ये बढ़ता गया, अलग अलग ब्रांड्स आती गई। और देखो इस आर्टिकल में ये भी कहा गया था कि पानी जो है वो एकदम से पृथ्वी से कम हो रहा है, तो इसको लेकर भी काफ़ी चिंता है। परंतु ये जो बॉटल्स हैं ये इनका निर्माण जो है वो डे बाय डे बढ़ता जा रहा है, जो कि एनवायरनमेंट के लिए भी और सेहत के लिए भी जो है वो फ़ायदेमंद नहीं है।
और इसके लिए ये कहा गया था कि अगर सरकार जो है वो सुलभ जल जो है वो प्रोवाइड करवाती है तो लोगों को जो है वो पानी खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ईजिली जो है लोग जो हैं इस पानी की समस्या से जो है वो निपट भी सकते हैं। इसके लिए सरकार ने नल से पेयजल अभियान भी स्टार्ट किया और ये नल से पेयजल अभियान जो था वो उड़ीसा सरकार ने स्टार्ट किया और देश के सामने जो था वो एक अच्छी मिसाल है। क्योंकि छोटी छोटी बातें कही गई थी, आपको ध्यान होना चाहिए इसके बारे में। अगर कुछ भी आपको लिखने के लिए आता है तो आप यहाँ से लिख सकते हैं, छोटा छोटे छोटे पॉइंट्स लिख सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा इस आर्टिकल के बारे में। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.